नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जिस पर हम आपको बताते हैं प्रचंड वशीकरण के तरीके और सरल विधि। दोस्तों, हम आपको वशीकरण की ऐसी विधि बताते हैं, वो भी ऐसी सामग्री के साथ जो आपके घर में हमेशा मौजूद होती है। आपके किचन में हमेशा ऐसी सामग्रियां होती हैं जिनके ज़रिए आप किसी व्यक्ति का वशीकरण कर सकते हैं, किसी को अपने वश में कर सकते हैं। आजकल देखा जाए तो दुनिया में खुश कोई भी नहीं है। जी हाँ, सब ऊपर से मुस्कुराते हैं लेकिन अंदर का गम सिर्फ खुद ही जानते हैं। तो आपको इन्हीं गमों से छुटकारा दिलाने के लिए आज मैं आपके लिए प्रचंड वशीकरण लेके आई हूँ और ये वशीकरण होगा सिर्फ और सिर्फ दो लौंगों से। जी हाँ, और ये लौंग जो है ये ऐसे हैं जो हर घर में होती हैं, कोई ऐसा घर नहीं है जहाँ लौंग ना हो। तो इस तरह इस लौंग के माध्यम से आप वशीकरण कर सकते हैं। आइए बताते हैं कि आखिर आपको क्या करना है, किस तरह ये दो लौंग किसी व्यक्ति को आपके करीब ला सकते हैं, किसी व्यक्ति को आपका अपना बना सकते हैं। कोई आपसे दूर चला गया है तो किस तरह वो पूरी तरह सिर्फ और सिर्फ आपका हो सकता है। आइए शुरू करते हैं। मैं आपको बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है। सबसे पहले इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब ये वशीकरण आप कर रहे हो तो कोई आपको देखे ना। तो एक साफ जगह पर जाकर आप बैठ जाइए। ये दो लौंग आपको लेनी है और इन दो लौंगों को हाथ में लेकर आपको जो है मंत्र का जाप करना है। दिशा का ध्यान भी रखना होगा, आपको पूरब दिशा की तरफ मुंह करके ही बैठना है। जी हाँ, पूरब दिशा की तरफ मुंह करके बैठना है और चूक वशीकरण मंत्र का जाप करना है लौंगों को इस तरह हाथ में लेकर। तो आइए मैं बताती हूँ आपको कि वो मंत्र क्या है। और मंत्र है देवदक्षु धर कुसुम हन हन स्वाहा। इस मंत्र का आपको इक्यावन बार जाप करना है, लौंग को अपने हाथ में लेकर और पूरब दिशा की तरफ मुंह कर कर बैठकर। जी हाँ, जब आप ऐसा करेंगे तो ये मंत्र जो है, ये एक पावरफुल मंत्र जो है, ये लौंग में उस मंत्र की पावर आ जाएगी और लौंग भी पावरफुल हो जाएगी। अब आपको इस लौंग को इस तरह कागज में रखना है और इसे बांध देना है। इस तरह बांधिएगा कि ये खुले ना। ये देखिए, इस तरह बांध देना है और काले धागे की मदद से आप इसको बांध दीजिएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा कि काला धागा थोड़ा लंबा होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद जो आपको करना है उससे व्यक्ति हमेशा के लिए आपका होगा। इस तरह आपने उसे बांध लिया लौंग को कागज़ में लपेटकर, और फिर आपको क्या करना है, आपको ये लौंग ले जाकर पीपल के पेड़ पर बांध देनी है। पीपल पर बांधते वक्त भी आपको कोई देखे ना, इस बात का भी पूरा पूरा ध्यान रखिएगा, अन्यथा वशीकरण असफल भी हो सकता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखिएगा। और पीपल के पेड़ पे ऊपर की तरफ अगर आप इसे बांधेंगे तो बहुत अच्छा होगा कि इस पर कोई पानी ना पड़े और ये जो है जितने लंबे समय तक, जितने लंबे समय तक ये पीपल के पेड़ पर बंधी रहेगी, आपके पास वो व्यक्ति उतने ही समय के लिए रहेगा। जी हाँ, क्योंकि पीपल के पेड़ में ताकत होती है आपके अपनों को आपके पास लाने की। तो इसलिए इस पीपल के पेड़ पर जाकर आपको पीपल के पेड़ के पास जाना है और इस लौंग को इस तरीके से बांध देना है। तो इसलिए काला धागा लंबा हो, इस बात का खास ध्यान रखिएगा कि अच्छे से वो बंध जाए, खुले ना। ऊपर की तरफ बांधिएगा ताकि वो नीचे ना हो, किसी की नज़र भी उस पर नहीं जाएगी, आपका कार्य भी सिद्ध हो जाएगा और बांधते वक्त कोई आपको ना देखे, इस बात का भी पूरा ध्यान रखिएगा। कोई समस्या है जिसका समाधान नहीं मिल रहा है, कोई परेशानी जो हल नहीं हो रही है, तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और गुरु माता से बात कर कर अपनी हर समस्या का समाधान करवा सकते हैं, क्योंकि गुरु माता के पास हर समस्या का समाधान है। आपकी कोई भी समस्या है उसका समाधान आपको गुरु माता दे सकती हैं। गुरु माता को कॉल कीजिए और अपनी हर समस्या का समाधान कीजिए। तो मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी।